Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director Jaipur Doorbeen hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं कॉमन टॉपिक के बारे में कि डिलीवरी के बाद कितने दिन के बाद सेक्स कर सकते हैं या इंटरकोर्स कर सकते हैं या संबंध बना सकते हैं। बहुत कॉमन सवाल है, हर कपल के दिमाग में ये सवाल रहता है कि डिलीवरी के बाद हमारी पर्सनल लाइफ कब रिज्यूम हो पाएगी, कब हम नॉर्मल जैसे पहले थे वैसे नॉर्मल रह सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आज यही जानने वाले हैं कि आप अपनी नॉर्मल मैरिटल लाइफ कैसे रिज्यूम कर सकते हैं, जबकि अब आपके पास आपकी डिलीवरी हो चुकी है और एक छोटा बच्चा आपके परिवार में शामिल हो चुका है। तो फ्रेंड्स, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि डिलीवरी होने के बाद लेडी के शरीर में बहुत सारे चेंजेस आ जाते हैं और एज ए कपल आप दोनों के ऊपर एक छोटे बच्चे की जिम्मेदारी भी आ जाती है, लेकिन उन सब के साथ में एक अपना पर्सनल लाइफ भी होता है, एक मैरिटल लाइफ भी है, जिसकी भी इच्छा कपल के दिमाग में हमेशा रहती है, जो कि बहुत ही नेचुरल चीज़ है, बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। इसका कोई मिथ या टैबू हमें नहीं इससे जोड़ना चाहिए। अब नॉर्मल लाइफ रिज्यूम करने के लिए सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि आपके डिलीवरी का टाइप कौन सा है, यानी कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हुई है या सिजेरियन सेक्शन हुआ है। नॉर्मल डिलीवरी जब भी होती है तो हमने हमारे पहले वीडियोस में भी बात की थी कि उसमें एक नीचे कट लगाया जाता है, जिसे कि एपिजियोटमी इंसिजन बोला जाता है, यानी कि नीचे वजाइना के बाहर की तरफ टाँके आते हैं जो कि काफ़ी पेनफुल होते हैं और काफ़ी सूजन रहती है और डिलीवरी के बाद बहुत डिस्चार्ज भी बना रहता है, जिससे कि ब्लीडिंग कहते हैं डिलीवरी के बाद की, जो पहले शुरू में लाल होता है, बाद में पीला हो जाता है, फिर सफ़ेद हो जाता है, जो कि बच्चेदानी की जो अंदर घाव हैं उनके थ्रू रिश्ता हुआ बाहर की तरफ आता है। तो जब तक कि ये घाव ठीक नहीं हो जाते, लेडी बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं होगी। एक नए बच्चे की माँ है जिसको बच्चे की जिम्मेदारी भी उसके सिर पर आ गई है, जिसको कि रात और दिन उसको ध्यान रखना है, तो उसका बॉडी का कंफर्ट जोन अभी नहीं डेवलप हुआ है। तो ये सब नॉर्मल होने में कम से कम छः हफ्ते का समय लग जाता है। छः हफ्ते के अंदर नीचे के टाँके जो होते हैं, एपिजियोटमी इंसिजन के टाँके, वो अच्छे से भर जाते हैं, यूट्रस के अंदर के घाव वो भी भर जाते हैं और लेडी काफ़ी हद तक रिकवर कर चुकी होती है। तो छः हफ्ते एक नॉर्मल टाइम पीरियड है जो कि एक नई माँ को मिलना चाहिए, ताकि हम सब उसकी केयर कर सकें और वो फिजिकली और मेंटली बूस्टअप हो सके, सपोर्टेड फील कर सके और आपको भी आगे लाइफ में सपोर्ट कर सके। तो छः हफ्ते से पहले करना जल्दबाजी होगी, लेकिन छः हफ्ते के बाद नई माँ की इच्छा के साथ, उसकी कंसेंट के साथ आप ज़रूर सेक्स कर सकते हैं, लेकिन माँ की इच्छा सर्वोपरि है। दूसरा, अगर यदि आपकी डिलीवरी सिजेरियन सेक्शन से यानी कि पेट पर चीरा लगाकर हुई है तो उन टाँकों को घाव भरने में कम से कम छः हफ्ते तक का तो मिनिमम टाइम लगता ही है, लेकिन पूरी तरीके से हील होने में तीन महीने का समय लग जाता है। तो सिजेरियन सेक्शन के बाद जनरली तीन से छः हफ्ते से बारह हफ्ते तक यानी कि डेढ़ से तीन महीने की सलाह दी जाती है कि आप थोड़ा परहेज़ रखिए, माँ को रिकवर होने का टाइम दीजिए ताकि वो अपने आप को भी मेंटली प्रिपेयर कर सके, बच्चे का भी ध्यान रख सके और फिज़िकली भी स्ट्रॉन्ग हो सके। और कपल को सेक्स करते समय और सेक्स के बाद ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात ध्यान में रखनी चाहिए कि प्रेगनेंसी कभी भी हो सकती है, तो जब भी इंटरकोर्स करें हमेशा प्रोटेक्शन के साथ ही करें। जनरली ये समझा जाता है कि जब तक पीरियड नहीं आ रहा है तब तक प्रेगनेंसी नहीं होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये हंड्रेड परसेंट नहीं है। इसलिए जब भी सेक्स करें हमेशा प्रोटेक्शन का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए, क्योंकि अगर प्रेगनेंसी दोबारा से बहुत जल्दी हो जाती है तो माँ के शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, जो कि एक मेंटल ट्रॉमा और फिजिकल ट्रॉमा दोनों साबित होगा और आपके बच्चे की केयर करने में भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाएगा। आपका जो अभी जो छोटा बच्चा है वो भी बहुत ज़्यादा सफ़र करेगा, माँ भी बहुत ज़्यादा सफ़र करेंगी। तो आ, अपनी प्राइवेट लाइफ के साथ या अपनी मैरिटल लाइफ का ध्यान रखने के साथ इस बात का ज़रूर ध्यान रखेंगे कि प्रेगनेंसी ना हो। प्रेगनेंसी ना होने के लिए आप कॉन्डम का इस्तेमाल कर सकते हैं या प्रोजेस्ट्रॉन ओनली पिल्स आती है, यानी कि वो गोलियां जो आ, बच्चे की डिलीवरी के बाद दी जाती है, क्योंकि जो नॉर्मल गोलियां 21 दिन वाली जो गोलियां होती हैं उनसे बच्चे का जो मिल्क सिक्रीशन होता है, माँ का दूध का सिक्रीशन कम हो जाता है, इसलिए वो उन गोलियों की सलाह नहीं दी जाती। स्पेसिफिक पीओपी पिल्स आती हैं जो कि बच्चे के बाद यानी डिलीवरी होने के बाद स्पेसिफिक सलाह में दी जाती है। तो एक इसके अलावा आप P P I U C D यानी कि कॉपर टी भी लगवा सकती हैं जिससे कि प्रेगनेंसी ना हो। तो अगर आप कॉन्ट्रासेप्शन का ध्यान रखते हुए और माँ का ध्यान रखते हुए बाद में छः हफ्ते से लेकर बारह हफ्ते के बाद में अगर आप सेक्स करते हैं तो बिल्कुल सेफ़ है, आप अपनी मैरिटल लाइफ एंजॉय कर सकते हैं और अपनी खुशियों को के साथ परिवार के साथ आगे बढ़ा सकते हैं। आपसे फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।